उपस्थित धर्म प्रेमी श्रद्धावान जिज्ञासु भाइयों तथा सुशील बहनों, पहले आपके सामने एक पुरानी घटना आपको बतानी है। आज सौ, आज से डेढ़ सौ साल पहले जब हमारे विवेकानंद शिकागो में गए थे और ब्रदर्स और सिस्टर्स कह कह कर के तालियाँ ली थी उन्होंने, ऐसे समय में उनके मित्र थे राघव, वीर जी राघव जी गांधी। वीर जी राघव जी गांधी ये भी इतने ही प्रतिभा संपन्न थे और महुआ गांव में उनका जन्म हुआ था गुजरात के, और वहाँ वो पढ़ाई कर रहे थे। वहाँ के हेडमास्टर ने कहा ये लड़का बहुत बुद्धिमान है, इसको भावनगर ले जाओ। और भावनगर में गए, दसवीं तक वहाँ पढ़ाई करी, पिताजी लेके गए वहाँ पे पढ़ाई करी, वहाँ उनको गोल्ड मेडल मिला दसवीं में। और वहाँ के लोगों ने उसके बुद्धि की बहुत ज़्यादा परीक्षा की और कहा कि ये सचमुच में बहुत शार्प लड़का है। इस लड़के ने अपने जीवन में, उनकी उम्र कितनी थी, खाली सदोतीस बरस, सदोतीस साल में तो उनके आयुष्य पूरा भी हो गया। उसके पहले उन्होंने अपने शिखर जी के ऊपर अंग्रेजों ने क्या किया था, कर लगा के रखा था। जैनी लोग शिखर जी को बहुत मानते हैं, तो उन्होंने क्या किया, सम्मेद शिखर जी तो कर लगा के रखा था। वो गए वो अहमदाबाद के कोर्ट में, बम्बई के कोर्ट में, चारों तरफ गए और कहा कि ये हमारे श्रद्धा का स्थान है और यहाँ कोई कर होना नहीं चाहिए। बहुत उन्होंने चक्कर लगाए और आखिर वहाँ के अंग्रेजों को कर की माफ़ी देनी पड़ी और कर वहाँ का कैंसल करना पड़ा। ये काम किसने किया? वीर जी राघव जी गांधी ने।
वीरचंद वीरचंद गांधी।
वीर जी राघव जी गांधी, उसने उन्होंने बहुत ऐतिहासिक काम किए। दूसरी तरफ हमारे वीर जी राघव जी गांधी उस समय क्रिश्चियन लोग, अंग्रेज थे ना, तो उनको क्रिश्चियन धर्म पूरे दुनिया में फैलाना था। पर इधर हमारे वीर जी राघव जी गांधी ने गांव-गांव में प्रवचन देना चालू किया और जैन धर्म कितना सत्य है, कितना तथ्य वाला है, ये सारा बताने का काम किया और जैनियों के प्रति लोगों के मन में आस्था जमे ऐसा काम किया। वे क्रिश्चियन तो बना नहीं सके पूरी दुनिया को, किंतु कुछ अंग्रेजों ने तो मांसाहार भी छोड़ दिया। कुछ अंग्रेजों ने संकल्प कर लिया कि हम मांसाहार नहीं करेंगे, हमने वीर जी का व्याख्यान सुना है, अब हम मांसाहार नहीं करेंगे। इस तरह से उन्होंने वहाँ क्या किया, जो पूरे विश्व में क्रिश्चियन धर्म जैसा कोई श्रेष्ठ धर्म नहीं है, ये बात उनको समझाना था। पर वो भी हमारे वीर जी ने व्याख्यानों के माध्यम से लोगों को समझाया और लोगों को ध्यान में आया। वैज्ञानिक धर्म वो है, वो जैन धर्म है, जहाँ मुक्ति तक की बात बताई है, केवल ज्ञान की बात बताई है और जैन धर्म श्रेष्ठ धर्म है, ये उन्होंने अपने जीवन में सिद्ध किया। उनको चौदह भाषाएं आती थी। किसको?
वीरचंद गांधी।
वीर जी को चौदह भाषाएं आती थी। मक्षी तीर्थ में भी वाद विवाद चल रहा था, बीच में चले गए और मक्षी तीर्थ के वाद विवाद को भी उन्होंने शांत किया और वातावरण स्वच्छ बनाए दिया। भगवानों, इस तरह से हमारे उस समय थे विजयानंद सुरीश्वर जी महाराज साहब। विजयानंद सुरीश्वर जी महाराज साहब थे, उनको आत्माराम जी महाराज साहब भी कहते थे। उनके पास बैठकर उन्होंने छः महीने तक जैन धर्म का अभ्यास किया। वीर जी ने जैन धर्म का अभ्यास किया और चाहे सौ सवाल पूछो जैन धर्म के प्रति, वो उसका उत्तर व्यवस्थित सटीक दे सकते थे। इतने वो लायक बन गए थे। उन्होंने अपने जीवन में सभी दर्शनों का अभ्यास किया था। उसके अंदर सांख्य, वेदांत, मीमांसा, द्वैत, अद्वैत आदि सारे लोग, सारे दर्शनों का अभ्यास किया था। और कंपैरेटिवली जैन धर्म कैसा श्रेष्ठ है, ये सारी बातें बताते। पर जैनियों को तो प्रचार प्रसार की आदत ही नहीं है। इस कारण से विवेकानंद का नाम तो पूरे विश्व में फैल गया, किंतु हमारे वीर जी राज राघव जी गांधी इतना काम करके गए, पर जैनियों ने उसकी सुध नहीं ली। भगवानों, इस तरह से हमारे वीर जी ने नारी शिक्षा का प्रारंभ किया था। नारी ने शिक्षण लेना चाहिए, ये तब कब की बात, डेढ़ सौ बरस पहले वीर जी राज राघव जी गांधी ने नारी शिक्षा का क्या किया था, समर्थन किया था। और नारी कैसे आगे आए, ये इसके लिए उन्होंने ध्यान दिया था। भगवानों, गांधी जी के ये बड़े मित्र थे। गांधी जी छोटे थे, मोहनदास करमचंद गांधी उम्र में छोटे थे और हमारे वीर जी राघव जी गांधी ये बड़े थे। गांधी जी उनके पास बैठते थे, गांधी जी उनके पास बैठते थे और न जाने कितनी चर्चाएं करते थे और चर्चाओं के माध्यम से अपना अभ्यास बढ़ाते थे। भगवानों, इस तरह से हमारे भाव, हमारे देश के अंदर, गुजरात के अंदर महुआ में जन्म लेने वाले श्रीमान वीर जी राघव जी गांधी ऐसे पुरुष होके गए कि जिन्होंने सदेश सदोतीस साल की उम्र में इतने ऐतिहासिक कार्य किए, इतनी ज़्यादा अपनी प्रतिभा बताई कि लोग कहने लगे वीर जी नाम का आदमी बहुत बड़ा आदमी है, बहुत बड़ा आदमी है, ऐसा लोग कहने लग गए थे। अंग्रेज भी उनकी तारीफ करने लग गए थे, बौद्ध भी उनकी तारीफ करने लगे थे और जैनियों को तो वे मुख्य ही थे। इस तरह से भगवानों आज से डेढ़ सौ साल पहले वीर जी राघव जी गांधी नाम के व्यक्ति होके गए, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में बहुत सारा ऐतिहासिक कार्य किया और अपना नाम अमर करके गए। हम लोग हैं, उसके बाद उनका कोई प्रचार नहीं किया। अब एक ग्रुप निकला है जो वीर जी राघव जी गांधी का प्रचार प्रसार कर रहे हैं। उनकी जयंती मन आज उनकी जयंती है पच्चीस अगस्त अठारह सौ चौंसठ, पच्चीस अगस्त अठारह सौ चौंसठ में उनका जन्म हुआ था। और वे खाली कितने जगह?
सैंतीस वर्ष।
सैंतीस, सदोतीस वर्ष तक वो जगे। ऐसे हमारे वीर जी राघव जी गांधी का जयंती महोत्सव आज स्थान स्थान पर वो ग्रुप मनाने जा रहा है। हमारे पास भी आया था, हमको ये कुछ भी पता नहीं था वीर जी राघव जी गांधी कौन होके गए। तो उन्होंने सारी बातें बताई और उन्होंने कहा 25 तारीख को आप इनका उल्लेख जरूर करना।
किताब छपी उन पे
इसके लिए आज उनका उल्लेख आपके सामने रखा है। भगवानों, इस तरह से हम लोग क्या कर रहे हैं, अठारह पाप और नौ पुण्य देख रहे हैं। उसमें से कितने देख लिए?
बारह।
बारह देखा ना,
चौदह देखा,
चौदह देख लिया। चौदह पाप देखे हैं और सात
वचन पुण्य वचन पुण्य
आज वचन पुण्य,
पुण्य को देखा है। सात पुण्य में आज का सातवां
वचन पुण्य।
वचन पुण्य,
पुण्य है वचन पुण्य। अन्न पुण्य, पान पुण्य, लयन पुण्य, शयन पुण्य, वस्त्र पुण्य, मन पुण्य छठा और वचन पुण्य सातवां। सातवां वचन पुण्य की साधना अगर आदमी करे तो बहुत सारे झगड़ों से अपने आप को बचा सकता है। पहली बात तो सत्यम ब्रूयात प्रियम ब्रूयात न ब्रूयात सत्यम अप्रियम। जो सत्य है पर जो अप्रिय है, अंधे को अंधा कहना क्या है? भगवान महावीर ने काणम काणे नो वयजा, काने को काना मत कहो, अंधे को अंधा मत कहो, लंगड़े को लंगड़ा मत कहो। और हमारे यहाँ इसके लिए उसका शब्द कौन सा उपयोग करते हैं?
प्रज्ञा चक्षु,
सूरदास सूरदास सूरदास
अपंग लोगों को
दिव्यांग, दिव्यांग,
दिव्यांग, दिव्यांग कहने लग गए हैं। हमारे मोदी जी ने हमको आदत डाल दी है, दिव्यांग कहो, दिव्यांग कहो, पर उनको लंगड़ा मत कहो, अंधा मत कहो, काना मत कहो।
सूरदास।
सत्यम ब्रूयात प्रियम ब्रूयात सत्यम अप्रियम, जो सत्य है पर अप्रिय है, ऐसे भाषा का भी प्रयोग मत करो। शब्द संहारे बोलिए, शब्द के हाथ न पाओ। शब्द समारे बोलिए, शब्द के हाथ न पाव। एक शब्द करे औषधि, एक शब्द करे घाव। एक शब्द करे औषधि, एक शब्द करे घाव। बोलते बोलते ऐसी तीखी भाषा मुंह से निकल जाती है, एक सामने वाले के हृदय को चीर डालती है और वो विचार करता है कि मेरा इतना बड़ा अपमान इसने किया है, इसका बदला तो कहीं न कहीं मैं लिए बिना नहीं रहूँगा। भगवानों, प्रभु रामचंद्र जब जंगल से आए थे, जंगल की चौदह साल की यात्रा करके वापस आए थे, तो उनको लगा सबसे पहला काम मुझे क्या करना चाहिए, मेरी प्रजा को जो चीज़ अपेक्षित है वो चीज़ मैं अपनी तरफ से बांटूं। ऐसे उनके मन में आया। उन्होंने बहुत बड़ी दानशाला खोली। दानशाला खोली जिसके अंदर सोना चांदी से लेकर सारी चीज़ें रखी थी, जिसको जो पसंद है वो लेके जाए, मेरी प्रजा मेरा परिवार है और उनको पहले तृप्त करना मेरा काम है। इसके लिए उन्होंने क्या करी, दानशाला खोल दी। अब दानशाला खोली पर इधर राजकाज का काम चौदह साल पुराना काम हो गया था, वो भी काम बहुत ज़रूरी था। राम ने कहा मैं इसमें टाइम पास कर दूंगा तो बाकी काम कौन करेगा। तो वो चिंता में बैठे थे। उस समय वहाँ पर हनुमान जी आए। हनुमान जी आए और उन्होंने कहा, देवा आज चेहरा उतरलेला आहे तुमचा, काय झालं तुम्हाला? म्हणे दानशाळा उघडली आहे पण ती चालवायची कोणी, कोणी कोणाला दान द्यायचं, म-, मला एवढा वेळ नाही की मी काही करू शकेल। इस तरह, इस तरह से ल-, हनुमान ने कहा, भगवंता आमच्यासारखे सेवक बसलेले असताना तुम्हाला काय गरज चिंता करायची, मी करील दानशा-, दानशाळेचं काम मी करील। आणि हनुमान वहाँ दानशाला में बैठ गए। दानशाला में बैठ गए, इतने सारे लोग आते गए, इतने सारे, राम की ग-, दानशाला फिर क्या देखना, वहाँ शर्म की क्या बात है। सारे लोग आने लग गए, कोई सोना मांगता, कोई चांदी मांगता, कोई कुछ मांगता, कोई कुछ मांगता, सब वो सबको देता। उसको लगा आज इतना सारा दान दे दिया है, कल अब मुझे काफ़ी हल्का हो जाएगा। पर दूसरे दिन तो डबल गर्दी हो गई, चारों तरफ आवाज़ फैल गई कि राम की दानशाला खुली है, चाहे सो मिलता है, चाहे सो मिलता है। तो और आजू बाजू के लोग भी आने लगे। दूसरे दिन और ज़्यादा भीड़, तीसरे दिन और ज़्यादा भीड़ हो गई। तो ये हनुमान ने कहा सारे भीखमंगे ही इकट्ठे हो गए क्या हमारे देश में, सारे मांगने वाले ही मिल गए हैं, इतने सारे भिखारी, इतने सारे लेने वाले। इस तरह से वो क्या करता, अब दान तो देता पर साथ में गलत शब्द बोलता, गाली बोलता, कुछ तुच्छ शब्द बोलता, भिखारी कहता, कुछ भी कहता, और इस तरह से कहने लग गया। तो राम तक ये बात पहुंची कि लोगों की भीड़ कम हो गई है, लोग कम आने लग गए हैं, क्योंकि हनुमान कुछ भी बोलने लग गया है, हल्का शब्द बोलने लग गया है, इसके लिए आजकल दानशाला में लोग आ नहीं रहे हैं। राम का चेहरा फिर उतर गया और उसने कहा, क्या बात है हनुमान, लोग कैसे कम हो गए? उसने कहा, मुझे नहीं पता, मैं तो देता गया देता गया, अब अपनी भूल कौन कहे कि मैं हल्का शब्द बोलता हूँ, मैं भिखारी कहता हूँ, ऐसा कौन कहता है। और इस तरह से लोगों की ये कम होने लग गई, भीड़ कम होने लग गई। अब राम तो राम रहे, बड़े तो बड़े ही होते हैं। और उन्होंने क्या किया, हनुमान को कहा आज घूमने जाना है, साथ में तुम चलना मेरे साथ। और साथ में लेके गए राम को, गांव के बाहर तक जाके आए हनुमान और राम, और वापस लौटने लग गए। तो हनुमान राम ने क्या किया, कहा कि मेरा थोड़ा काम है, मैं थोड़ा आगे जाता हूँ। वे आगे चले गए और हनुमान पीछे आ रहे थे। आगे देखा उन्होंने कि एक आदमी बैठा है और उसके चेहरा सुकर जैसा है, सुअर जैसा चेहरा है। देखो हमारे वीर जी राजव राघव राघव जी गांधी ने सुअर की हत्या हो रही थी कहाँ, शिखर जी के पास में, उसको उन्होंने बंद कराया।
हाँ वो बंद करवाई उस समय में।
उस समय में डेढ़ सौ साल पहले सुअर को काट करके खाने का काम करने वाले लोग थे, उस समय उन्होंने सुअर की हत्या बंद कराई थी। या क्या हो गया, हनुमान का पूरा शरीर तो सोने जैसा था,
हनुमान का नहीं, एक व्यक्ति बैठा
वो आदमी बैठा हुआ था, उसका शरीर सोने जैसा था और उसका मुंह कैसा हो गया था, सुअर जैसा हो गया था।
सुअर जैसा,
राम हनुमान वहाँ पहुँचे, उन्होंने देखा आज तक आदमी बहुत देखे मैंने, पर ऐसा विचित्र आदमी नहीं देखा मैंने जिसका चेहरा सुअर जैसा है और जिसका शरीर सोने जैसा चमक रहा है। उसने कहा भाई ऐसी क्या बात है, तुम्हारा चेहरा सुअर जैसा कैसे हो गया? उसने कहा नाना दानम मया दत्तम रत्नानि विविधानि च न दत्तम मधुरम वाक्यम तेनाहम शुकर मुख। क्या कहा, मैंने अलग प्रकार के दान दिए, कई प्रकार के दान दिए, रत्नानि विविधानि च, रत्न सोना चांदी तक मैंने दान किया है, पर अपने मुंह से हमेशा हल्के शब्दों का प्रयोग किया, जिस कारण से बाकी सारा शरीर सोने जैसा हो गया और चेहरा मेरा कैसा हो गया, सुअर जैसा हो गया।
सुअर जैसा।
भगवानों, तब हनुमान को पता चला ये सारी किमया प्रभु ने करी है, राम ने करी है। देवा माझ्यासाठी एवढा त्रास घेतला तुम्ही, रूप बदललं आणि मला शिकवण दिली, तुम्ही असं बी सांगितलं असतं म-, मला तर मी, अ, शु-, सुधारणा केली असते, तुम्ही माझ्यासाठी एवढे कष्ट घेतले। साष्टांग दंडवत हनुमान ने वहाँ पे दिया। राम प्रकट हुए और दोनों वापिस अपने घर चले गए। हनुमान ने हमेशा हल्का शब्द नहीं बोलना ऐसा संकल्प कर लिया। भगवानों, हमें भी चाहिए वचन पुण्य के द्वारा हमको बोलने की शक्ति मिली है। ये शक्ति जानवरों के पास है क्या? उनको प्यास लगती है, वो चर के आते हैं, जंगल से चर के आते हैं, उनको पानी पीना होता है और मालिक क्या करता है, उसके गले में डोरी बांधकर खूंटे पे लगा देता है। वो गाय कह नहीं सकती मुझे प्यास लगी है, मुझे पानी पीने दो, फिर मेरा गला बांधो, इतना कह सकती है क्या वो? नहीं कह सकती। भगवानों, हमें ये ताकत मिली है, मनुष्य को ताकत मिली है बोलने की। पर बोलने का मतलब ये नहीं कि चाहे जैसे शब्दों का प्रयोग करो, चाहे जैसे घालून पाडून बोला, असं देवाने सांगितलेलं नाही। हो सके अपनी वाणी का सदुपयोग करो, जहाँ तक बने हम कम बोले, जहाँ तक बने कम बोले, अच्छा बोले, मीठा बोले, और जहाँ तक बने किसी के हृदय को जख्म हो ऐसा शब्दों का प्रयोग ना किए। ज़्यादा बोलते हैं घुंघरू, उनको कहाँ पहनाया जाता है?
पैरों में।
पैरों में। और हार कुछ नहीं बोलता, मोती कुछ नहीं बोलते, उनको कहाँ पहनाया जाता है? घुंघरू बहुत बोलने वाले पग में पहने जाते हैं, पग
पग में पहने जाते
हैं, मौन धारने वाले हीरे मस्तक पर चढ़ जाते हैं, मस्तक पर जा-,
जाते हैं।
मुक्ताहार को देखो जिसने जगह हृदय की पाई है, मौन साधना करना प्यारे, मौन सदा सुखदाई है, मौन साधना करना प्यारे, मौन सदा सुखदाई है। आत्म शांति का अनुभव होता, सुख की यही दवाई है, मौन साधना करना प्यारे, मौन सदा सुखदाई है।
मौन साधना करना प्यारे, मौन
मौन सदा सुखदाई है।
हमारे कवियों ने हमको जगाया है, जहाँ तक बने न बोल्या मा नऊ गुण, जो बोलत नाही त्याच्यामध्ये नऊ गुण प्रगट होतात और जो बोलतो त्याचे नऊ गुण मायनस होतात। भाग्यवंतांनो, आपल्याला सुद्धा वाणीचं पुण्य कमवायचं आहे। वाणी का पुण्य हमें कमाना है और जहाँ तक बने हम मौन की साधना करेंगे, मौन रहेंगे, बोलेंगे तो सोच समझकर तोल तोल के बोलेंगे और सामने वाले को अच्छा लगे ऐसा ही बोलेंगे, हल्के शब्दों का प्रयोग नहीं करेंगे। ये वाणी का कितवा गुण है? सातवां गुण। सातवां
पुण्य का
पुण्य सातवां पुण्य है। सातवां पुण्य मन, अन्न पुण्य, पान पुण्य, लयन पुण्य, शयन पुण्य, वस्त्र पुण्य, मन पुण्य और वचन पुण्य। वचन की बहुत बड़ी शक्ति होती है। वचन के द्वारा पुण्य भी कमाए जा सकते हैं, पाप भी कमाए जा सकते हैं। वचन के द्वारा मित्र भी बनाए जा सकते हैं और दुश्मन भी तैयार किए जा सकते हैं। भाग्यवंता, भाग्यवानों, हमें चाहिए कि हम वाणी का प्रयोग सोच समझ करके करें, वचन पुण्य को बढ़ाने का काम करें, वचन, वचन के द्वारा दुश्मनों को बढ़ाने का काम नहीं करेंगे, ऐसा सभी संकल्प करें। और अपने जीवन में नौका जब मौका मिले नवकार मंत्र का Jaap करो ना। माताजी माता साहब के मारा मुंडा कधी नवकार बाजूनेच नहीं सरके, जरे मारो टाइम रे जरे नवकार मंत्र मन में फेरती रहूं। नवकार जपो भाई विपत सब भागे, नवकार जपो भाई
विपत सब भागे।
शक्ति है बड़ी भारी चलती है आगे आगे, शक्ति है बड़ी भारी चलती है आगे आगे। नवकार जपो भाई
विपत सब भागे। नव
विपरीत ऊर्जा मानव को घेरे, मानव भयभीत होता, मानव भयभीत होता। ऐसे समय में नवकार जप ले, भय निर्मूल हो जाता है, भय निर्मूल जाता।
हो
जुड़ जाए टूटे धागे और सोए भाग जागे, जुड़
जाए टूटे धागे और सोए भाग जागे।
नवकार जपो भाई विपत सब भागे, नवकार जपो भाई विपत सब भागे। शक्ति है बड़ी भारी चलती है आगे आगे, शक्ति है बड़ी भारी चलती है आगे आगे। नवकार जपो भाई विपत सब भागे, नवकार जपो भाई विपत सब भागे। इस तरह से हम भी मन वचन पुण्य का ध्यान रखेंगे। और दो पाप कौन से टालने हैं, कल दो की चर्चा करी थी हमें। अभ्याख्यान यानी कलंक देना, मुनिराज ने नदी में पानी पिया, ये बात झूठी थी या सच्ची थी? सच्ची होते हुए भी झूठी बात थी भगवानों। मुनिराज सूखी नदी में पानी पी रहे थे और गाड़ीवान ने क्या कह दिया, नदी ते पानी पीत होते। और इस तरह से लोगों की श्रद्धा भंग हो गई भगवानों। जहाँ तक बने अभ्याख्यान और कलंक, कलंक देना और चुगली करना, ये दो काम हमारे द्वारा ना हो। और जहाँ तक बने पुण्य की साधना करने के लिए हम वचन को संभाल संभाल करके बोलेंगे, ऐसा सभी संकल्प करें और अपने जीवन को सार्थक बनाने का प्रयास करें। इसी भावना के साथ अपने विराम लेती हूँ।